Hello students, welcome to Padho India. आज हम करेंगे क्लास फोर्थ की रीडिंग अभियान हिंदी के अंतर्गत कार्यपत्रिका संख्या पंद्रह, जिसकी थीम है खूबी। चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को हल करना। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हर इंसान में कोई ना कोई खूबी छुपी होती है, बस हमें उस खूबी को पहचानने की ज़रूरत है। आइए कहानियों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए एक जंगल में चलते हैं और जानते हैं कि वहाँ किसकी खूबियों की बात हो रही है। पढ़ते हैं हम इस कहानी को। एक जंगल था, वहाँ सभी जानवर परिवार की तरह मिलजुल कर रहते थे। एक बार जंगल का राजा युद्ध की तैयारी कर रहा था। उसने सभी जानवरों की सभा बुलाई, जिसमें हाथी, हिरण, भालू, बंदर, घोड़ा, गधा सभी आए। राजा ने सबको उनके काम सौंप दिए, केवल खरगोश और गधे को काम देना बाकी था। यानी खरगोश और गधे को अब तक कोई काम नहीं मिला था। अन्य जानवर बोले, महाराज, इन दोनों को अपनी सेना में शामिल मत कीजिए। शेर ने पूछा, क्यों? तो सभी जानवर बोले, महाराज, यह गधा तो इतना मूर्ख है कि यह हमारे किसी काम का नहीं है। युद्ध में हमेशा बुद्धिमान व्यक्ति की ज़रूरत होती है। तभी भालू बोला, महाराज, यह खरगोश बहुत डरपोक है। तभी राजा ने कहा, भाइयों, आपने गधे और खरगोश की कमजोरियां तो देख ली, लेकिन क्या आपने इनकी खूबियों पर ध्यान दिया? सभी बोले, खूबियां? इनमें कौन सी खूबियां हैं महाराज? राजा ने कहा, गधा इतनी तेज आवाज़ में चिल्ला सकता है कि मेरी दहाड़ भी उसके सामने हल्की लगेगी, और खरगोश के जितना फुर्तीला तो कोई है ही नहीं, इसलिए मैं गधे को उद्घोषक बना देता हूँ। उद्घोषक का मतलब होता है सूचनाओं को जोर जोर से बोलने वाला, और खरगोश को संदेशवाहक बनाता हूँ। संदेशवाहक का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह पर बताने के लिए चला जाए। हर किसी के अंदर कोई ना कोई खूबी ज़रूर होती है, बस हमें ज़रूरत होती है उसे ढूंढने की। बच्चों, अब कहानी को पढ़ने के बाद में हम इसके प्रश्नों के उत्तर देते हैं। पहला प्रश्न है, राजा की सभा में कौन-कौन से जानवर आए? उत्तर लिखेंगे हम, राजा की सभा में हाथी, हिरण, भालू, बंदर, घोड़ा, गधा और खरगोश सभी जानवर आए। प्रश्न खा देखिए, युद्ध के लिए खरगोश और गधे की किस खूबी पर उन्हें चुना गया? उत्तर लिखते हैं हम, खरगोश फुर्तीला होता है और गधा तेज आवाज में चिल्ला सकता है, इन्हीं खूबियों पर उन्हें चुना गया।
प्रश्न गा देखिए, अपने परिवार के सदस्यों की कोई एक खूबी लिखिए। माता की खूबी लिखता हूँ, माता जी खाना बहुत अच्छा बनाती हैं। भाई की खूबी है क्रिकेट अच्छा खेलता है। और पिता की खूबी है पिताजी गाते बहुत अच्छा है। आओ बातचीत करें। बच्चों, अब यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। इस चित्र में कुछ लोग आपस में बातचीत करते हुए दिख रहे हैं। आपको ये बताना है कि ये क्या बातचीत कर रहे होंगे। इसके लिए आप अपनी कल्पना शक्ति का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सोच सकते हैं कि ये क्या बातचीत कर रहे होंगे। चलिए हम इनके डायलॉग्स लिखते हैं। ये एक लड़का है, इसने कहा मुझे भूख लगी है। ये माताजी हैं, फिर इन्होंने कहा तरबूज खा लेते हैं। और इनके पिताजी ने कहा ये ठीक कहा। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।